आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ त्यौहार स्पेशल एकदम खस्ता क्रंची क्रिस्पी मीठी खजूर, जो मुंह में जाते ही एकदम से घुल जाएगी। जब भी घर में कोई त्यौहार हो, जैसे दीपावली या छठ, आप इस रेसिपी को झट से बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और इसे बनाना एकदम आसान है और ये बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होता है। तो चलिए आज का रेसिपी शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और इसमें डाल डालेंगे दो कटोरी मैदा और साथ ही में डालेंगे आधा कटोरी चीनी का पाउडर। अब इसमें डालेंगे एक कटोरी नारियल का बुरादा। तो हमने यहाँ पर दो कटोरी मैदा लिए, आधा कटोरी नारियल का बुरादा और उससे आधा चीनी का पाउडर। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा अजवाइन। अगर आपके पास कलंजी हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब सभी चीज़ को मिक्स कर लेंगे। अब हम आटे में डालेंगे सबसे ज़रूरी चीज़ जिससे हमारा बिस्किट एकदम खस्ता बने। तो मैं यहाँ पर आधा कप रिफाइंड डाल रही हूँ, आप इसके जगह घी डाल सकते हैं। अब इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे। तो इसको आटा में बढ़िया से मसलते हुए मिक्स करेंगे। तो देखिए अब ये बंधने लगा है और ये बिखरा बिखरा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। तो आप आटे को भी देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये बिल्कुल बिखरा बिखरा नहीं लग रहा है। तो चलिए अब इसको फटाफट से गूँथ कर तैयार कर लेते हैं। तो मैं इसमें दूध डालकर गूँथ रही हूँ। आप अगर इसे महीने भर के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसको नॉर्मल पानी से इसका टाइट डो लगाइएगा। लेकिन अगर हम इसे दूध से डो लगाएंगे तो हम इसे हफ्ता भर के लिए ही रख सकते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और इसका एक टाइट सा डो लगाएंगे। तो इसमें थोड़ा थोड़ा दूध करके ही डालेंगे। तो हम इसमें नॉर्मल टेम्परेचर का दूध ही डालेंगे, जो रूम टेम्परेचर का होता है वही। अब इसको बढ़िया से इस तरह से मसल कर इसका एक डो लगाकर तैयार करेंगे। तो हमें इसका डो टाइट ही लगाकर तैयार करना है। अब इसको बढ़िया से इस तरह से चिकना कर देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट बाद वापस से आटा लेंगे और इसको इस तरह से तीन टुकड़ा में काट लेंगे, क्योंकि हमें इसे बेलना नहीं है, इसे काट कर ही इसका खजूर बनाना है। अब इसका एक बड़ा सा रोल इस तरह से बना लेंगे। अब एक चाकू लेंगे और इसको तिरछा काटेंगे। तो इसको पहले तिरछा इस तरह से काट कर हटा देंगे। अब इसको इस तरह से पतला पतला छोटा छोटा कट करेंगे। तो सभी को इस तरह से काट लेंगे। इससे ये होगा कि आपका सारा खजूर एक जैसा बनेगा। अब दोनों साइड का इस तरह से हटा देंगे। अब एक टुकड़ा उठाएंगे और इसको दोनों साइड से इस तरह से सेट कर लेंगे। बस इसको इतना ही करना है। देखिए फिर से मैं आप लोगों को दिखा दे रही हूँ। तो इसको दोनों साइड से इस तरह से हल्का सा मोड़ना है, बस इतना ही करना है।
तो देखिए हमारा सारा खजूरिया बनकर तैयार है। तो देखिए हमने इतना जल्दी इतने सारे खजूरिया बनाकर तैयार किए हैं। तो मैं आप लोगों को एक दिखा देती हूँ ये कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब इसको फटाफट से फ्राई करते हैं। अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें तेल गर्म होने देंगे। तो मैं तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दी थी। तो मैं तेल को मध्यम आंच पे हल्का गर्म किए हैं। अब इसमें एक एक करके खजूरिया डाल देंगे। तो एक बार में जितना आ जाए उतना ही डालिएगा। डालने के दो तीन मिनट बाद इसको एक साइड से दूसरे साइड पलटा देंगे। तो सभी को इस तरह से एक साइड से दूसरे साइड पलटा देंगे और गैस का फ्लेम धीमी रखेंगे। इसे धीमी आंच पर बढ़िया से पकाएंगे। अगर हाई कर देंगे तो ये दोनों साइड से पक जाएगा और ये बीच में कच्चा रहेगा। तो इसको थोड़ा देर देर पर इस तरह से एक साइड से दूसरे साइड पलटाते रहेंगे ताकि ये दोनों साइड से एकदम बढ़िया से पके। तो सभी को इस तरह से एक एक कर दूसरे साइड पलटा देंगे ताकि ये दोनों साइड से एकदम बढ़िया से पके। तो देखिए ये दोनों साइड से एकदम बढ़िया से पक गया है और इसका कलर भी एकदम बढ़िया गोल्डन आया है। हमें इसे पकाने में लगभग पाँच मिनट का टाइम लगा है और हम इसे बिल्कुल धीमी आंच पर पकाए हैं। अब इसको बढ़िया से इस तरह से छन्नी में छान लेंगे और इसको थोड़ा देर कढ़ाई के ऊपर रखेंगे तो सारा एक्स्ट्रा तेल नीचे आ जाएगा। अब इसको निकाल कर प्लेट में रख लेंगे। तो देखिए ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। तो चलिए अब बचा हुआ को भी इसी तरह से तेल में फ्राई कर लेंगे। तेल में एक एक करके डाल देंगे। डालने के थोड़ा देर बाद इसको एक साइड से दूसरे साइड पलटा देंगे और गैस का फ्लेम मध्यम रखेंगे। इसे मध्यम तौर पर एकदम बढ़िया से फ्राई करेंगे। तो इसको थोड़ा देर बाद इस तरह से एक साइड से दूसरे साइड पलटाते रहेंगे ताकि ये दोनों साइड से एकदम बढ़िया से पके। तो देखिए ये भी दोनों साइड से एकदम बढ़िया से पक गया है। अब इसको निकाल कर प्लेट में रख लेंगे और बाकी का बचा हुआ खजूरिया इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो देखिए ये कितना खस्ता क्रंची क्रिस्पी एकदम ऊपर से हार्ड और अंदर से एकदम खस्ता बनकर तैयार हुआ है। तो दोस्तों आज का रेसिपी कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और आप सभी भी एक बार इस तरह से मीठी बिस्कुट बनाकर ज़रूर खाना।